हरिओम हरे कृष्ण। मेरे प्यारे ब्रह्मचारियों, प्यारे युवाओं, प्यारे बच्चों, आज मैं एक कहानी आपको सुनाने जा रहा हूँ, एक माँ की कहानी। लेकिन इस कहानी के अंदर ब्रह्मचर्य की, नैतिकता की और चरित्र की जो शिक्षाएं आपको मिलेंगी, न केवल आपकी समझ में आएंगी बल्कि आप उन्हें जीवन में उतार पाओगे, क्योंकि वो दिल पर गहरा असर छोड़ेंगी। रीना नाम की एक बहुत सुंदर स्त्री, बहुत सुंदर शरीर, चेहरे पर दिव्यता और गोद में लगभग एक चार साल का बच्चा। एक ऋषि, ऋषि मारुत के आश्रम के बाहर बैठी हुई है। गर्मी का मौसम है, धूप बहुत तेज है। अपने आंचल से अपने बच्चे के ऊपर छाया की हुई है। इंतज़ार में है कि ऋषिवर बाहर आए आश्रम से। सायं हो गई, ऋषिवर बाहर नहीं आए, वो बाहर ही आश्रम के दरवाजे पर बैठी रही। ऋषि को एहसास हुआ कि बाहर कोई स्त्री बैठी हुई है। स्वयं बूढ़े ऋषि बाहर आए, आकर के देखा। उसने कहा कि बेटी, तुम्हारी क्या समस्या है, तुम यहाँ पर क्यों बैठी हुई हो? उस पर रीना ने कहा कि ऋषिवर, मैं अभागी बड़े दुखों की मारी हूँ, बड़े कष्टों की मारी हूँ, मुझे अपने आश्रम में शरण दे दीजिएगा, मैं यहाँ पर सारा काम कर लूँगी, सफाई का, चौके का, खाना बनाने का, और जो भी आपका आदेश होगा दिन रात काम करूँगी। थोड़ी बहुत मुझे रोटी मिल जाए, थोड़ा बहुत रूखा सूखा खाने को मिल जाए और बस आश्रय मिल जाए जिससे कि मेरे बच्चे का निर्वहन हो सके। ऋषि ने कहा, बेटी, मेरी पत्नी मेरे साथ में रहती है, मेरा एक पुत्र है वह भी मेरे साथ रहता है, मेरी एक पुत्री है वह भी मेरे साथ रहती है। यहाँ पर हम सारा काम खुद कर लेते हैं, हमें यहाँ किसी सेवा की ज़रूरत नहीं है। अब रीना की आंखों में आंसुओं की धारा बह रही थी। कहने लगी, ऋषिवर, अगर आपने तिरस्कार कर दिया तो मौत के अलावा मुझे कुछ राह न सूझेगी, मेरा तिरस्कार मत कीजिए। ऋषि असहाय अवस्था में वहां से अपने आश्रम लौट गए। वो आश्रम के बाहर ही बैठी रही, भूखी थी, किसी प्रकार अपने बच्चे को स्तनपान करा रही थी, जबकि उसके पेट में कुछ नहीं था तो दूध ही क्या उतरता। पूरी रात बैठी रही, वहीं से कुछ पत्ते वगैरह खा लिए पौधों के, लेकिन बैठी रही। सुबह के समय जब ऋषि बाहर निकले, देखा कि वह स्त्री वहीं पर बैठी हुई है। उसने कहा, बेटी तुम गई नहीं? बोले कि ऋषिवर, मुझे मरना है, मेरे लिए मौत के अलावा कोई रास्ता नहीं, आपके दरवाजे पर ही मर जाऊं तो इससे बेहतर मेरे लिए कोई आश्रय नहीं हो सकता। ऋषि का दिल करुणा से भर गया। उसने कहा, बेटी तुम अंदर आ जाओ। अब वह ऋषि के आश्रम में सारा काम करती, बड़ी मेहनत से काम करती। एक वर्ष हो गया था, बच्चा अभी पाँच साल का हो गया था। बच्चे का नाम उसने राहुल रखा हुआ था। राहुल देखने में बिल्कुल दिव्य, बड़ा खूबसूरत बच्चा। ऋषि ने कहा कि बेटी, अब इस बच्चे को गुरुकुल भेज देना चाहिए। हमारे आश्रम में इस प्रकार की व्यवस्था नहीं है कि हम यहाँ पर बच्चों को पढ़ा सकें। इसको बराबर के वन में एक गुरुकुल है, वहाँ पर इसको यदि हम भेज देंगे तो इसके भविष्य के लिए बेहतर है, इसका उपनयन संस्कार होगा और यह एक ब्रह्मचारी बनकर के, एक योग्य नागरिक बनकर वहाँ से निकलेगा।
ऋषि के इस सुझाव को मानते हुए रीना उस बच्चे को लेकर के पास के जंगल में बने हुए गुरुकुल में चली गई। वहां पर जो आचार्य थे उन्होंने बच्चे के पिता का नाम पूछा, लेकिन रीना बताने में असमर्थ थी। बार बार पूछ रहे थे, बताने में असमर्थ थी। उन्होंने कहा कि यदि पिता के नाम को नहीं बताओगी तो इसे आश्रम में, यहाँ पर इस गुरुकुल में अंदर स्वीकार नहीं किया जा सकता एक ब्रह्मचारी के रूप में। लेकिन रीना ने अपनी दुख भरी कुछ कहानी उन लोगों को सुनाई, उन आचार्यों को सुनाई और उन्होंने उस बच्चे को स्वीकार कर लिया बगैर पिता के नाम के ही। बच्चा विद्यालय में पढ़ रहा था, हर चीज में अव्वल था। उसकी माँ ने उसे संस्कार ही बहुत अच्छे दिए थे। यदि कभी कभार छोटी मोटी कुछ खता, कुछ गलती बच्चे से हो जाती, बड़े प्यार से वह उसे समझाया करती थी। धीरे धीरे बच्चा बड़ा हो रहा था। अभी राहुल लगभग चौदह पंद्रह साल का हो गया था। उसके दिमाग में प्रश्न दौड़ने लगा, मेरे पिता कौन है? सभी बच्चे हंसते थे, तुम्हें तुम्हारे पिता का नाम नहीं पता। अब बच्चा और बड़ा हुआ, लगभग सत्रह अट्ठारह वर्ष का हुआ। अब उसकी समझ में सारी चीजें आने लगी। अब वह सोचने लगा कि मेरे पिता क्यों नहीं है, मेरी माँ मेरे पिता का नाम क्यों नहीं बताती। दूसरे बच्चे उसे कहा करते थे कि तुम्हारी माँ चरित्रहीन है, व्यभिचारिणी है। उस पर उसे बड़ा क्रोध आता था, लेकिन मां की शिक्षा थी कि ब्रह्मचारी को क्रोध नहीं करना चाहिए। यदि एक ब्रह्मचारी को क्रोध आएगा तो उसका ब्रह्मचर्य टूट जाएगा। ब्रह्मचारी के अंदर सहनशीलता होनी चाहिए। ब्रह्मचारी यदि प्रतिक्रिया देगा बात बात पर तो फिर वह ब्रह्मचारी नहीं रहेगा। वह तो ब्रह्मचर्य का पालन कर रहा था, लेकिन फिर भी अंदर से बड़ा परेशान। उसने अपने आचार्य से इजाजत मांगी और अपनी मां से मिलने के लिए चला गया। मां से पूछा, मां आपने मेरे लिए बहुत कुछ किया है, आप मेरे लिए ईश्वर से कम नहीं हो, आपने मेरे लिए बड़े कष्ट उठाए हैं, बड़ी अच्छी शिक्षाएं मुझे दी हैं, मुझे योग्य बनाया है, तुम्हारे उपकार में गिन नहीं सकता हूं, लेकिन माते मेरे सामने बड़ी समस्या आ गई है, मैं एकाग्र नहीं हो पा रहा हूं अपने कामों में, मेरी कुशलता कम होती जा रही है, बच्चे बार बार मुझ पर प्रश्न उठाते हैं, मेरे पिता का नाम पूछते हैं। माते बताओ क्या मजबूरी रही कि आपने पिता का नाम मुझे नहीं बताया। मां अब समझ गई थी कि अब वह समय आ गया है जबकि अपने इस बच्चे को बहुत सारी बातें बतानी पड़ेंगी। रीना ने बताना शुरू किया कि मेरे माता-पिता बड़े लाड़ प्यार से मेरा पालन पोषण कर रहे थे, क्योंकि मैं अपने माता-पिता की एकमात्र संतान थी। मैं विवाह के योग्य हुई तो उन्होंने मेरा विवाह एक बहुत बहादुर सैनिक से कर दिया। मैं ससुराल में गई। मेरे पति मेरा बड़ा ख्याल रखते थे, लेकिन परिवार के बाकी लोग बहुत अच्छे स्वभाव के नहीं थे। लेकिन विधाता को शायद कुछ और ही मंजूर था। अभी विवाह को कुछ महीने ही बीते थे कि मेरे पति वीरगति को प्राप्त कर गए। उनकी मौत के पश्चात मेरे ऊपर दुखों के पहाड़ टूट पड़े। मेरी सास मुझ पर अत्याचार करने लगी। मेरे जेठ और देवर मुझ पर भूखे भेड़ियों की तरह नजर रखते थे।
कई प्रकार के व्यभिचार इत्यादि के आरोप मुझ पर लगने लगे। मेरे साथ दुराचार की कोशिशें होने लगी। मैं वहां पर असुरक्षित महसूस कर रही थी। मैंने शिकायत अपनी सास से की तो मेरी सास ने कहा, कलमुही तू ही इस प्रकार की है, तू मेरे बेटे को खा गई है, उसके साथ सती हो जाती यदि तू अच्छी औरत होती, तू तो एक खराब स्त्री है, तू निकल जा मेरे घर से। वहां से मुझे निकाल दिया गया। मैं अपने माँ बाप के घर आई तो देखा मेरे माँ बाप बहुत बीमार हैं, वो चलने फिरने में भी सक्षम नहीं है, उनकी हालत बहुत खराब है, वो मर रहे हैं। मैं असहाय थी, मेरे पास कोई पैसा नहीं था। मैं कहीं मजदूरी करने के लिए गई, कुछ काम करने के लिए गई, लेकिन मैं जहां भी जाती वहां पर भूखे भेड़िए नजर आते जो मेरे साथ दुराचार करते, कुकृत्य करते। मेरा एक खिलौना बना करके रख दिया गया था। मैं लौट रही थी, रास्ते में मैंने देखा, रास्ते में एक कुआं था, उस कुएं में कूदने को तैयार थी कि मुझे मेरे बूढ़े माँ बाप की याद आई। इनका कोई सहारा नहीं है, वो तड़प तड़प कर मर जाएंगे। उनका चेहरा मेरी आंखों के सामने था और मैं अंदर नहीं कूद सकी। मैं वापस आई, पूरी रात रोती रही। मैंने सोचा मैं अपनी जिंदगी को समाप्त तो कर ही रही थी, क्यों ना अपने माँ बाप के लिए इसे कुर्बान कर दूं। और मैंने देह का व्यापार शुरू कर दिया। एक वेश्यालय में चली गई और शरीर बेच करके अपने माँ बाप के लिए दवा आदि की व्यवस्था करने लगी। बहुत दिनों तक मैं व्यवस्था करती रही। अभी तीन चार पांच साल बीत चुके थे, लेकिन मेरे माँ बाप की बीमारी थी कि वो ठीक होने को नहीं आ रही थी। दूसरे वह कुंठित थे कि पता नहीं हमारी बेटी कहां से किस प्रकार से पैसा लेकर के आ रही है। एक दिन मेरे पिताजी ने आत्महत्या कर ली, यह देखकर कि वो लाचार हैं, ठीक हो नहीं रहे हैं और उनकी बेटी उनके लिए पता नहीं किस प्रकार से कहां से पैसा लेकर आ रही है। उसके पीछे पीछे उसके गम में मेरी मां भी स्वर्ग सिधार गई। अभी मैं परेशान थी, अब मेरी दुनिया पूरे तरीके से उजड़ चुकी थी। अब फिर मैं मर जाना चाहती थी, लेकिन फिर से मेरे पास जीने की एक वजह थी कि मेरे गर्भ में बेटा तुम थे। अब तुम्हारी खातिर, अपने बच्चे की खातिर मैंने जीने का फैसला लिया। वेश्यालय में ही तुम्हारा जन्म हुआ, वहां पर मैं देह व्यापार करती और किसी तरीके से तुम्हारे जीवन के लिए, तुम्हें दूध पिलाने के लिए अपने खाने पीने की व्यवस्था करती और तुम्हारे पालन पोषण की व्यवस्था करती। लेकिन जब तुम चार वर्ष के हो गए, मुझे लगा कि इस परिवेश में तुम्हारा भविष्य खराब हो जाएगा, इसलिए मैं इधर उधर घूमी, लेकिन कहीं कोई सुरक्षित स्थान नजर न आने की वजह से यहां पर मैं इस ऋषि के आश्रम में आ गई। बस तब से यही मेरे पिता हैं और यही तुम्हारे नाना हैं। यह कहानी है बेटा मेरी। मैंने जीवन में कभी किसी का बुरा नहीं चाहा, मैंने हमेशा अपने मन को पवित्र रखा, लेकिन मजबूरी में जिन कार्यों को मुझे करना पड़ा, अब आप उन्हें व्यभिचार का नाम दे सकते हो या किसी दूसरी चीज का नाम दे सकते हो। बेटा बड़ा समझदार था, अपनी माँ के चरणों से लिपट गया, कहने लगा, माँ आप तो देवी स्वरूपा है, साक्षात यहाँ पर देवी का अवतार है। अगर तुम्हारे चरित्र में भी किसी को कुछ दोष नजर आता है तो वो खुद चरित्रहीन है।
बेटे की ये बातें सुनकर के माँ बिलख बिलख कर रोने लगी, उसे अपने सीने से लगा लिया। बेटा और माँ दोनों रो रहे थे। अगले दिन जब राहुल अपने गुरुकुल में गया तो उसके भाव कुछ और बदले हुए थे। जो उसके प्रतिद्वंदी थे, जो उसके, आ, उससे ईर्ष्या करने वाले लड़के थे, वो सोच रहे थे कि इसके अंदर आत्मविश्वास सा कहाँ से आ गया है। लेकिन अभी उनके विद्यालय में प्रतियोगिताएं चल रही थी, खेल की प्रतियोगिताएं थी, शारीरिक क्षमता को दिखाना था। अभी वो लड़के सोच रहे थे अभी इसमें कुछ अस्थायी तौर पर अगर आत्मविश्वास आया है ये सारा निकल जाएगा, किस प्रकार से यह हमसे कॉम्पीट कर पाएगा, हमसे प्रतियोगिता कर पाएगा। उस आत्मविश्वास की कमी को रखते हुए और अंत में जब एक भाषण प्रतियोगिता होगी उसमें तो पहले अपने माँ बाप का परिचय देना होता है, उस समय तो यह हमसे हार जाएगा, उस समय यह नजरें नहीं उठा पाएगा, ऐसा सोच रहे थे। लेकिन अगले दिन प्रतियोगिता शुरू हुई, दौड़ उसमें अव्वल आता है, वजन उठाने में अव्वल आता है, दंड बैठक लगाने में अव्वल आता है, रस्सा चढ़ने में अव्वल आता है, मल्लखंभ में अव्वल आता है, हर स्थान पर वह अव्वल आता है। क्या तेजस्वी लड़का था। अभी उसकी उम्र 18 साल की थी, लेकिन जो 24-25 साल के नवयुवक थे उनको भी चुटकियों में पछाड़ देता था, चुटकियों में पटक देता था। अगले दिन भाषण की प्रतियोगिता होने वाली थी। क्योंकि उसके आचार्य जानते थे उसकी सच्चाई को, इसलिए उसके आचार्य भी परेशान थे कि किस प्रकार से अपने पिता के नाम को यह बताएगा। उसके आचार्य सच्चाई जानते थे, लेकिन नियम को नहीं बदल सकते थे। सभी बच्चों ने अपने अपने व्याख्यान दिए और व्याख्यान का विषय भी था ब्रह्मचर्य और चरित्र। इन दो विषय पर बोलना था। अभी उसके प्रतिद्वंदी सोच रहे थे इन विषयों पर यह क्या बोलेगा, जब चरित्र की बात आएगी तो हम इसकी मां का नाम लेंगे और इसको बीच में रुकना पड़ेगा, नजरें इसकी झुकेंगी, इसकी हालत खराब होगी। उसे शर्मसार करने के लिए वे युक्ति बना रहे थे कि किस प्रकार से लज्जा से युक्त चेहरा लेकर के यह मंच पर जाएगा। लेकिन मंच की तरफ जैसे ही राहुल बढ़ रहा था, वह शेर की तरह से चल रहा था। उसका सीना उभरा हुआ था, उसके चेहरे पर तेज था, उसकी आंखें जैसे जल रही हों, प्रदीप्त हो रही हों। वह आत्मविश्वास के साथ में बोलना शुरू करता है। सबसे पहले मैं अपने आदरणीय गुरुजनों के श्री चरणों में नमन करता हूं और उसके पश्चात प्यारे सहपाठियों, आप सबने यहां पर अपना अपना परिचय दिया, अपनी मां का परिचय दिया, अपने पिता का परिचय दिया, लेकिन मेरे पास में परिचय देने के लिए न मां है न बाप है। सभी बच्चे आश्चर्य में थे, इसकी मां तो है, ये ऐसा क्यों कह रहा है? इसके बाद में फिर राहुल कहता है कि मां के स्थान पर मेरे सामने साक्षात मां दुर्गा है, जो चरित्र की एक परिभाषा है।
जो भगवान का एक अवतार है और मेरे लिए मेरा संपूर्ण परिचय है, जिसने मुझे सिखाया कि ब्रह्मचर्य केवल उसको नहीं कहते कि अपने मन पर संयम कर लिया, अपनी एक इंद्री पर संयम कर लिया, बल्कि ब्रह्मचर्य कहते हैं कि आपकी वाणी पर संयम हो, जब भी आपको कोई बुरी बात कहे उसको सहन कर जाओ, यह ब्रह्मचर्य है। मेरी मां ने मुझे बताया कि जब परमात्मा में हर वक्त तुम्हारा मन लगा रहे तो यह ब्रह्मचर्य है। ब्रह्म में जब आपकी चर्या हो जाएगी तब आप ब्रह्मचारी होगे। मेरी मां ने मुझे बताया कि जब भी क्रोध आए तो परमात्मा का नाम लो, अपने लक्ष्य पर नजर रखो, आप क्रोध न करो, यह ब्रह्मचर्य है। मेरी मां ने मुझे बताया कि कभी भी स्वार्थ के लिए कोई ऐसा काम न कर दो जो कि समाज के लिए घातक हो, देश के लिए घातक हो, यह ब्रह्मचर्य है। मेरी मां ने मुझे उन चीजों के विषय में बताया जिनके आधार पर मैंने अब तक की प्रतियोगिताओं में अच्छा प्रदर्शन किया है और अपने गुरुजी के श्री चरणों में अपने एक स्थान को बनाया है। यह सब मेरी मां के पुण्य प्रताप से हुआ है। अब मैं बात करूं चरित्र की। चरित्र किसे कहेंगे? एक आदमी वो जो कि ब्रह्मचारी है लेकिन क्रोध करता है, एक आदमी वो जो ब्रह्मचारी है लेकिन स्वार्थी है, एक आदमी वो जो ब्रह्मचारी है लेकिन निर्दयी है, क्या उसके चरित्र को अच्छा कहेंगे? चरित्र केवल एक विषय को नहीं कहा जा सकता, चरित्र की एक लंबी परिभाषा हुआ करती है। चरित्र वो है जहां पर एक व्यक्ति अपने अंदर दिव्यता को धारण करके आगे बढ़ता है, वह व्यक्ति चरित्रवान होता है। और अगर एक व्यक्ति पूरे तरीके से एक इंद्री को तो वश में रखता है, बाकी सब दुर्गुण उसके अंदर है, वो आदमी चरित्रहीन। एक आदमी वो जिसने जबरदस्ती अपनी इंद्री पर नियंत्रण किया हुआ है, अपनी कामेंद्रियों पर नियंत्रण किया हुआ है, मन में कामुक विचार चलते हैं, वह ब्रह्मचारी नहीं। ब्रह्मचारी तो वह है जो कि मन से पूरे तरीके से कामुक विचारों से, गंदे विचारों से दूर होता है। मेरी मां उस दलदल के अंदर गई जहां से मेरा जन्म हुआ है, लेकिन मेरी मां का ध्यान अगर किसी चीज पर था, अपने मां-बाप की सेवा पर था। वह अपने शरीर को अर्पण कर चुकी थी, अपने जीवन को अर्पण कर चुकी थी, और उसके पश्चात अगर उसका ध्यान किसी चीज पर था तो मुझ पर था, और पूरा लक्ष्य था कि किस प्रकार से मैं अपने बच्चे को एक श्रेष्ठ ब्रह्मचारी बनाऊं। कदम कदम पर ब्रह्मचर्य की शिक्षा दी, कदम कदम पर सहना सिखाया, कदम कदम पर रहना सिखाया। मेरी मां मेरे लिए देवी है। वास्तव में चरित्रहीन है वो लोग जो कि इस प्रकार की देवियों को इस प्रकार के कृत्य करने पर मजबूर करते हैं। चरित्रहीन है वो समाज जो कि दूसरों को नीचा दिखाने की कोशिश करता है, और चरित्रहीन है वो सारे के सारे ब्रह्मचारी जो कि मुझे नीचा दिखाने की बात इसलिए सोच रहे हैं क्योंकि मैं अपने पिता का नाम बताने में असमर्थ हूं। उन्होंने यह नहीं देखा कि मेरे व्यवहार कैसे रहे आप लोगों के साथ, मेरा जीवन कैसा रहा। उन्होंने यह नहीं देखा कि किस प्रकार से मैंने संयम के साथ में अपनी एकाग्रता को बनाए रखा और हर स्थान पर मैंने अच्छा करने का प्रयास किया। चरित्रहीन वो लोग हो सकते हैं, मेरी मां चरित्रहीन नहीं हो सकती।
सभी ब्रह्मचारियों की आंखों में आंसू थे। सभी जो ईर्ष्या करने वाले साथी थे वह शांत बैठे हुए थे। सबके मन में उसकी मां रीना देवी के प्रति सम्मान के भाव थे। राहुल की आंखों में भी आंसू थे। अब सभी राहुल को किसी और नज़र से ही देख रहे थे। आज राहुल ने अपने ब्रह्मचर्य से, अपने संकल्प से और अपनी मातृभक्ति से सभी लोगों के मन को बदल दिया था। वास्तव में यह ब्रह्मचारी का आत्मविश्वास होता है, यह उसकी वाणी का ओज होता है, वह उसका प्रभाव होता है, वह उसकी तपस्या होती है कि उसकी बातों में असर होता है, वह उसकी सोच होती है जो कि सकारात्मक दृष्टि रखते हुए चीजों को सही तरीके से देख सकती है। न केवल राहुल ने खुद सम्मान पाया बल्कि अपनी मां को सम्मान दिलाया और वहां पर उस विद्यालय का सर्वश्रेष्ठ विद्यार्थी बनकर के वह कामयाब विद्यार्थी बनकर के वहां से निकला और उसके पश्चात एक राज्य का सेनापति बनकर के उसने उस राज्य का नाम रोशन किया। वास्तव में जिंदगी में जो व्यक्ति कठिनाइयों के मार्ग को चुनते हुए अपने लिए सिद्धांतों का चयन करता है, उसके माँ-बाप उसका ध्यान रखते हैं और उसको संस्कारित बनाते हैं, तो वह न केवल अपने जीवन को प्रकाशित करता है बल्कि देश को प्रकाशित कर देता है। हरि ओम, हरे कृष्ण।